Hello learners, welcome to channel. तो जैसा कि आपको बताया कि AKTU ने इवेंट सेमेस्टर 2021-22 में जो फेज़ टू के एग्जामिनेशन कंडक्ट कराए थे उनतीस जुलाई से 23 अगस्त के बीच में, उनके Result डिक्लेयर करना स्टार्ट कर दिया है। तो बीटेक फोर्थ सेमेस्टर का Result आ चुका है और जल्द ही जो है विद इन अ वीक जो है आपके बाकी सेमेस्टर के भी Result जो है, बाकी कोर्सेज के Result भी जो है डिक्लेयर कर दिए जाएंगे। तो जिसको लेकर यूनिवर्सिटी ने यह सर्कुलर जारी किया जिसमें उन्होंने Challenge Evaluation और आंसर कॉपी को देखने के लिए जो है गाइडलाइंस जारी की हैं। तो 30 दिनों के अंदर सम सेमेस्टर सेकंड फेज़ के जो एग्जामिनेशन हुए थे उनका जब Result आता है, उसके Result के आने के 30 दिनों के अंदर जो है वो अपनी उत्तर पुस्तिका देखने को के लिए जो है वो अप्लाई कर सकते हैं और साथ ही साथ 45 दिनों में जो है वो Challenge Evaluation को के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यानी कि Result जिस दिन आया, जैसे 10 अक्टूबर या 11 अक्टूबर को Result आता है, तो उसके 30 दिन के अंदर आप जो है आंसर कॉपी देखने के लिए अप्लाई कर सकते हैं और Result की डेट से ही 45 दिन के अंदर Challenge Evaluation के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको अगर आंसर कॉपी देखनी है तो मूल्यांकित उत्तर पुस्तिका देखने के लिए आपको पर सब्जेक्ट तीन सौ रुपये जो है ऑनलाइन सबमिट करने पड़ेंगे। तो कैसे ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है आंसर कॉपी देखने के लिए, कहाँ पे आपको देख सकते हैं, लॉगिन आईडी पासवर्ड कैसे आएगी उसको कैसे देख सकते हैं, उस पर वीडियो बना हुआ है। और साथ ही साथ Challenge Evaluation का फॉर्म कैसे फिल करना है उसके लिए भी जो है वीडियो बना हुआ है, नीचे डिस्क्रिप्शन लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ पे देख सकते हैं। तो जो आंसर कॉपी है उसको देखने के लिए आपको तीन सौ रुपये पर सब्जेक्ट देना पड़ेगा। उसके बाद जो है फिर आपके पास एक लॉगिन आईडी और पासवर्ड आएगा, उस यूज़र आईडी, लॉगिन आईडी और पासवर्ड का यूज़ करके आपको जो है क्लिक आप जो है लॉगिन करेंगे तो आपको आपकी आंसर कॉपी वहाँ पे देखने को मिल जाएगी। वहीं पे अगर आप आंसर कॉपी देखने के बाद आपको लगता है कि हाँ आपकी गलत कॉपी चेक हुई है या फिर मार्क्स कम आए हैं या फिर मार्क्स नहीं दिए गए हैं, तो फिर आप जो है Challenge Evaluation करवा सकते हैं, जहाँ पे आपकी कॉपी दो इवैल्यूएटर्स के द्वारा फिर से कॉपी रीचेक करवाई जाएगी। जो फ्रेश कॉपी होगी उसको दो इवैल्यूएटर्स को दिया जाएगा, वो दोनों जो है आपकी कॉपी फिर से चेक करेंगे। उसके बाद जो है उनका जो एवरेज मार्क्स होगा दोनों इवैल्यूएटर का, वो जो है आपको दे दिया जाएगा। यहाँ पे याद रहे कि मार्क्स घट भी सकते हैं, बढ़ भी सकते हैं, और अगर घट गए तो भी मार्क्स वही दिखाएंगे जो घट गए हैं, और अगर बढ़े तो बढ़े वाले मार्क्स आएंगे। यानी कि जो आपके पहले आए थे वो अब नहीं आएंगे। जो Challenge Evaluation करने पर आए हैं उसमें चाहे कम हो चाहे ज़्यादा, वही फाइनल माना जाएगा। क्लियर? तो यहाँ पे Challenge Evaluation के लिए आपको पच्चीस सौ रुपये, दो हज़ार पाँच सौ रुपये पर सब्जेक्ट आपको जो है फीस सबमिट करनी पड़ेगी। तो इवेंट सेमेस्टर 2021-22 के सेकेंड फेज़ का एग्जामिनेशन जिनका Result अब आ रहा है वही लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो आंसर कॉपी देखने के लिए तीन सौ रुपये पर सब्जेक्ट तीस दिनों के अंदर अप्लाई करना है, और Challenge Evaluation के लिए ढाई सौ रुपये पर सब्जेक्ट और पैंतालीस दिनों के अंदर अप्लाई करना है। और यहाँ पे आपको ये भी ध्यान रहे कि अगर Challenge Evaluation में आपका जो है मार्क्स बढ़ जाता है, ट्वेंटी परसेंट से ज़्यादा मार्क्स बढ़ते हैं और ओरिजिनल मार्क्स से ट्वेंटी परसेंट ज़्यादा मार्क्स बढ़ जाते हैं, तो उस केस में आपको जो है फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ रिफंड भी मिल जाता है और सिर्फ एक हज़ार रुपये काट लिया जाएगा। यानी कि आपने पच्चीस सौ रुपये दिया, मार्क्स बढ़ गए, बीस परसेंट से ज़्यादा मार्क्स चेंज हुआ तो आप जो है पंद्रह सौ आपको वापस मिल जाएंगे, एक हज़ार आपका यूनिवर्सिटी काट लेगी। क्लियर? तो wish you all the best, keep watching.